Good afternoon dear students, हमारा टॉपिक है band theory of semiconductor and its Fermi level. देखिए प्यारे बच्चों, अगर हम सेमीकंडक्टर्स की बात करें तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमारे पास होते हैं, लेकिन जो प्रैक्टिकल फॉर्म में हमारे यूज होते हैं semiconductor जनरली वो है हमारा सिलिकॉन और जर्मेनियम। तो सिलिकॉन और जर्मेनियम का अगर आप क्रिस्टल स्ट्रक्चर की बात करें तो प्यारे बच्चों दोनों का क्रिस्टल स्ट्रक्चर बिल्कुल डायमंड जैसा ही होता है। डायमंड में भी कोवलेंट बॉन्डिंग होती है, सिलिकॉन जर्मेनियम में भी कोवलेंट बॉन्डिंग होती है। प्यारे बच्चों क्रिस्टल स्ट्रक्चर सेम होते हुए भी इनका जो बैंड डायग्राम है या बैंड लेवल पे जो अरेंजमेंट है इलेक्ट्रॉन्स का वो थोड़ा सा अलग है। बिल्कुल अलग नहीं है, वो थोड़ा अलग है। सिर्फ एक अंतर है कि जो एनर्जी बैंड गैप था यानी forbidden energy gap in case of insulators वो ये ज़्यादा था, ये था 5.5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के ऑर्डर का। लेकिन इन केस ऑफ सेमीकंडक्टर्स ये जो फॉरबिडन एनर्जी बैंड गैप है वो सिलिकॉन और जर्मेनियम के लिए 0 केल्विन पर 1.17 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, जर्मेनियम के लिए ये 0.74 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, and at room temperature this band gap for silicon is 1.14 electron volt and for germanium it is 0.67 electron volt. Dear student, ये जो एनर्जी बैंड गैप है इतना, ये एनर्जी इलेक्ट्रॉन को बाहर का इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई नहीं कर सकता। यानी अगर आप बाहर से एक इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करेंगे तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं सिलिकॉन में और जर्मेनियम में जो वैलेंस बैंड है यहां पर, ये कोई भी रिस्पॉन्ड नहीं करेंगे, क्योंकि प्यारे बच्चों जीरो केल्विन पर जो वैलेंस बैंड है, चाहे वो सिलिकॉन है चाहे वो जर्मेनियम है, ये कंप्लीटली फिल्ड होती है। जब ये कंप्लीटली फिल्ड है तो इसका मतलब ये हुआ प्यारे बच्चों कि यहां पर किसी भी इलेक्ट्रॉन को दूसरी जगह जाने के लिए एनर्जी स्टेट अवेलेबल नहीं है, यानी ये हाउसफुल है, आप ये समझ सकते हो। और कंडक्शन बैंड है सिलिकॉन जर्मेनियम दोनों के लिए जीरो केल्विन पर वो कंप्लीटली एम्प्टी है। तो यहां पर बहुत सारे एनर्जी स्टेट्स अवेलेबल हैं, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां नहीं जा सकते जीरो केल्विन पर। और जब आप इलेक्ट्रिक फील्ड लगाते हैं तो उस इलेक्ट्रिक फील्ड से इस ऑर्डर की एनर्जी इनको नहीं मिलती। यानी हम ये कह सकते हैं, इन सारी बातों का जो कंक्लूजन है वो ये निकाल सकते हैं कि जीरो केल्विन पर सिलिकॉन और जर्मेनियम इंसुलेटर होते हैं, क्योंकि कोई इलेक्ट्रॉन यहां पर प्यारे बच्चों अवेलेबल ही नहीं है, सारे के सारे यहीं रहेंगे। तो आप ये कह सकते हैं कि at zero kelvin all semiconductors are insulators. और नॉट ओनली जीरो केल्विन प्यारे बच्चों, एट लो टेम्परेचर भी आप ये कह सकते हैं कि at low temperature silicon and germanium are insulators और एवरी semiconductor is an insulator.
लेकिन ये एनर्जी इलेक्ट्रिक फील्ड तो अप्लाई नहीं कर सकता या प्रोवाइड नहीं कर सकता। रूम टेम्परेचर पर जो थर्मल एनर्जी है प्यारे बच्चों वो इस ऑर्डर की होती है। यानी अगर हम बात करें रूम टेम्परेचर की तो इन that case कुछ इलेक्ट्रॉन वैलेंस बैंड से प्यारे बच्चों यहां से और कंडक्शन बैंड में चले जाएंगे। अब वो कंडक्शन बैंड में जाने के लिए उनके पास एनर्जी कहां से आई? Thermal agitation energy. तो यहां से कुछ इलेक्ट्रॉन प्यारे बच्चों jump to this conduction band, but these electrons are very few, यानी ये बहुत ज्यादा नहीं होगा प्यारे बच्चों, बहुत थोड़ा बहुत ही होगा। जो यहां पर जो हाईएस्ट एनर्जी स्टेट है इनके कुछ इलेक्ट्रॉन थर्मल एनर्जी लेकर के ऊपर चले जाएंगे। और देखिए बच्चों ये जरूरी नहीं है कि ऊपर ही जाएंगे, नीचे भी आएंगे। जो ऊपर चला गया वो नीचे भी आएगा आफ्टर सम टाइम। ये एक प्रोसेस है जो चलता रहेगा और यहाँ एक इक्विलिब्रियम सेटअप हो जाएगा, यानी कुछ इलेक्ट्रॉन्स ऊपर जा रहे हैं, कुछ नीचे जा रहे हैं। Over a certain period of time हम ये कहेंगे कि the number of electron in conduction band are constant, क्योंकि जितने ऊपर आ रहे हैं उतने ही नीचे आ रहे हैं, यानी ये प्रोसेस चल रहा है। और प्यारे बच्चों अब ये जो इलेक्ट्रॉन है वन टू थ्री फोर, ये हमने मान लीजिए थोड़े से इलेक्ट्रॉन यहां लिए हैं। जब आप बाहर से इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं, कोई भी थोड़ा सा भी पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करते हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन प्यारे बच्चों रिस्पॉन्ड करेंगे। ये रिस्पॉन्ड क्यों करेंगे? क्योंकि अब इनके लिए एनर्जी स्टेट्स अवेलेबल है। ये पूरा का पूरा जो है ये, ये यहाँ पे खाली पड़ा है और यहाँ पे बहुत सारी एनर्जी स्टेट्स हैं। अगर आप इसको जरा सा भी एनर्जी देंगे तो यहाँ एक एनर्जी लेवल इसको मिलेगा, ज्यादा देंगे तो यहां भी एनर्जी लेवल, यानी हर जगह यहां पर प्यारे बच्चों एनर्जी लेवल है। अब ये इलेक्ट्रॉन थोड़े से भी पोटेंशियल डिफरेंस पर रिस्पॉन्ड करेंगे, यानी एक प्रकार से प्यारे बच्चे कंडक्टिविटी दिखाएंगे। लेकिन इनकी संख्या कम होने से, as the number of electrons are very few as compare to conductor, these are very very few in numbers, so इनकी जो कंडक्टिविटी है it will be very small. Okay प्यारे बच्चों, यानी कंडक्टिविटी जरूर है लेकिन इट्स वेरी स्मॉल। और ये कंडक्टिविटी प्यारे बच्चों डिपेंड करती है टेम्परेचर पे। जितना ज्यादा आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे उतना ही ज्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स यहां पे पहुंच जाएंगे और उतना ही कंडक्टिविटी इसका बढ़ जाएगा। लेकिन इसका मतलब ये मत समझिएगा कि आप इसमें बढ़ाते जाएंगे, टेम्परेचर बढ़ाते जाएंगे और आप एनॉर्मस अमाउंट ऑफ कंडक्टिविटी ले लेंगे, ऐसा नहीं है बच्चों। आप काफ़ी कुछ एनर्जी इसमें देने के बावजूद भी इसकी कंडक्टिविटी बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते। और डियर स्टूडेंट, अब जो यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो यहाँ चला गया है अपने पीछे एक खाली जगह छोड़ गया है जहां दूसरे इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। देखिए बच्चों, ये थोड़ी जरूरी बात है आपके समझने की। मैंने ये कहा था कि जीरो केल्विन पर जब आप इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करेंगे तो here no any electron will respond because electron के लिए कोई एनर्जी लेवल अवेलेबल नहीं है।
लेकिन अब यहाँ पर जब चार इलेक्ट्रॉन ऊपर चले गए हैं तो पीछे उन चार इलेक्ट्रॉन्स की खाली जगह है। इसका मतलब यह हुआ कि वैलेंस बैंड में अब चार इलेक्ट्रॉन रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। तो जब आप इलेक्ट्रिक फील्ड लगाएँगे तो यहाँ से कोई भी इलेक्ट्रॉन इसकी जगह ले सकता है, यहाँ से कोई भी इलेक्ट्रॉन इसकी जगह ले सकता है, यहाँ से कोई भी इलेक्ट्रॉन इसकी जगह ले सकता है। और जिस इलेक्ट्रॉन ने यह जगह ली है वो पीछे एक जगह खाली छोड़ेगा। अब यहाँ का कोई इलेक्ट्रॉन इसकी जगह ले सकता है, अब ये पीछे खाली जगह छोड़ देगा। यानी कहने का मतलब यह है प्यारे बच्चों, अब यहाँ भी इलेक्ट्रॉन रिस्पॉन्स कर, कर रहा है, लेकिन प्यारे बच्चों यहाँ पर रिस्पॉन्स तो इलेक्ट्रॉन का है, लेकिन इस तरह का रिस्पॉन्स नहीं है जैसा यहाँ पर था। इसलिए इसको हम कहते हैं कि एक्चुअली होल इज रिस्पॉन्डिंग। जो इलेक्ट्रॉन यहाँ से चला गया और जो खाली जगह बची है उसका नाम है बच्चों होल। इसमें पॉजिटिव चार्ज होता है। पॉजिटिव चार्ज क्यों होता है और होल क्या है, इसका पूरा लेक्चर हम आपको समझाएँगे, लेकिन फिलहाल बस ये समझ लीजिए कि इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करने से ये इलेक्ट्रॉन रिस्पॉन्ड करता है, यहाँ भी इलेक्ट्रॉन रिस्पॉन्ड करता है, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन होल के कारण रिस्पॉन्ड करता है, इसलिए हम इसको रफली यही कह देते हैं कि होल जो है वो रिस्पॉन्ड कर रहा है। यानी जिस प्रकार से यहाँ पर कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन, अ, करंट को कैरी करने का काम कर रहा है, उसी प्रकार से वैलेंस बैंड में होल यहाँ पर करंट के या चार्ज के, चार्ज को कैरी करने का काम करेगा। ठीक है प्यारे बच्चों। नाउ डियर स्टूडेंट, बात आती है फर्मी लेवल की। तो फर्मी लेवल semiconductor के केस में भी इन दोनों के बीच में लाई करेगा, कंडक्शन बैंड और वैलेंस बैंड के बीच में। Again just to remind you कि फर्मी लेवल की जो डेफिनेशन आपने मेटल्स के लिए पढ़ी है वो डेफिनेशन यहाँ पर semiconductors के लिए नहीं है। semiconductor के लिए और इंसुलेटर के लिए जो हमने एग्जैक्ट डेफिनेशन पढ़ी थी या मोर जनरल जो डेफिनेशन थी, that was, uh, it is the energy level at which the probability of occupancy of electron is one by two और fifty percent, that is known as Fermi level. So just आ, हम फर्मी पे इतना ज़्यादा बात नहीं करेंगे, लेकिन ये ध्यान रहना चाहिए क्योंकि electronics में कई बार एक नंबर का एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि फर्मी लेवल कहाँ है in case of semiconductor, in case of insulator and in case of metals. So in case of semiconductor it is lying between these two bands. Thanks for watching the video प्यारे बच्चों।